जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online job help में। दोस्तों, यह वीडियो उन्हीं कैंडिडेट्स के लिए होने वाला है जो आपने थंबनेल में देखा और यह भी जो मैं सवाल बताने वाला उनसे संबंधित यदि आपके सवाल है तो आप इस वीडियो को देखें, अन्यथा आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपके मन में बहुत सारे सवाल चल रहे हैं psl से संबंधित। इस बार इंडियन Airforce ने कुछ नया ही कर दिया है, बहुत सारे कैंडिडेट्स को, सभी कैंडिडेट्स को psl में ले लिया है और यहाँ पे बहुत सारे और भी डाउट हैं जो आपके मन में चल रहे हैं। सीएसवी क्या है, Enrollment में क्या सीन होने वाला है, कितने कैंडिडेट्स जाएंगे, या कहाँ तक हम सेफ है, कौन सी रैंक तक हम सेफ है, तो बहुत सारे क्वेश्चन आपके मन में चल रहे हैं। तो गाइज, इससे संबंधित कोई भी ऐसा सवाल हो जो अभी सवाल आपके लिए प्ले होने वाले हैं, उनमें से कोई भी सवाल हो तो आप इस वीडियो को देखें, अन्यथा आप स्किप कर सकते हैं। तो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं और जिसके भी डाउट है इससे संबंधित वो पूरे डाउट इस वीडियो के अंदर क्लियर हो जाएंगे। मैं पूरे एक्सपीरियंस के साथ आपको कहता हूँ। फिर भी यदि आपके डाउट और रहता है इन सवालों के अलावा तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, वहां से आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई मिल जाएगा। चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं, पहले वो देख लेते हैं कौन से वो सवाल हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो सभी कैंडिडेट्स के लिए होने वाला है, Indian airforce X and Y group वालों के लिए और रैली वाले मेडिकल असिस्टेंट, पुलिस, ऑटोटेक और गरुड़ कमांडो और एजुकेशन इंस्ट्रक्टर। तो सभी कैंडिडेट्स के लिए जिनका psl आ चुका है और सभी कैंडिडेट्स का जिसका psl में नाम आ चुका है उन सभी कैंडिडेट्स को कॉन्ग्रेचुलेसन, और जिनका नहीं आया है तो दोस्तों अच्छी तरीके से मेहनत करो, नेक्स्ट पारी के लिए आपका लक काम करेगा और आप अच्छी तरीके से पढ़ाई करोगे तो आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा। इस बार कट ऑफ का सीन वो अलग है, वो बात भी इस पे पूरा डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों इनसे संबंधित आपको कोई भी सवाल है तो आप देख लीजिएगा पहले इस पे जो हो रहा है स्क्रीन पे। तो, तो दोस्तों जैसे आपका सवाल है Enrollment cut Off वगैरह और सेफ मार्क्स या कट ऑफ इंक्रीज क्यों नहीं हुई, joining time medical कैसा होता है, डॉक्यूमेंट क्या हुआ है, डॉक्यूमेंट में क्या क्या लगता है, psl में कितनी रैंक तक हम सेफ हैं और C S V, A B S, U F A B S, mean, joining letter, total vacancy और भी कई और सवाल है जो इसमें मैं मेंशन करने वाला हूं पूरी तरीके से। तो वो कोई भी आपके सवाल हैं तो इसमें आप वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं psl की। psl क्या चीज़ है? psl होता है प्रोविजनल सेलेक्टेड लिस्ट। ओके, जो कैंडिडेट्स कहते हैं कि psl में क्या होता है, तो आप जब से फॉर्म फिलअप करते हैं उसके बाद में एग्जाम देते हैं, एग्जाम देने के बाद में आपका क्वालिफाइड होते हैं, कट ऑफ आता है, उस कट ऑफ में यदि आप क्वालिफाइड होते हैं तो आगे की प्रोसेस होती है, यानी फेज़ टू होता है और फेज़ थ्री। फेज़ टू का प्रोसेस आपको पता है और फेज़ थ्री के अंदर मेडिकल वगैरह होता है। तो मुख्य बात यही है कि आप जब से फॉर्म फिलअप करते हैं उसके बाद में जब तक आप आगे बढ़ते जाते हैं, मेडिकल स्टेप तक आते हैं, वो सारा का सारा डाटा इस psl के अंदर होता है। ओके, तो ये जो आपकी मैं आपको एग्जांपल के तौर पे समझा रहा हूं यहाँ पे इसी इनटेक की है जीरो दो दो हज़ार बीस और एक्स ग्रुप की। ओके, चलिए यहाँ पे सबसे पहले लिखा गया है कि डेट ऑफ पब्लिशिंग, जैसे आप इस डेट को पब्लिश किया गया है उस डेट को यहाँ पे लिखा गया है। ये लिखा गया है psl वैलिड अप टू। तो काफी कैंडिडेट्स कह रहे हैं सर ये इस बार ऐसा क्यों लिखा गया है, तो गाइस देखो एक महीने लेट हुआ है आपका psl। Okay, तो इसका जो अक्टूबर वाला, अक्टूबर में psl आती है तो इकतीस अक्टूबर तक होना चाहिए था, लेकिन एक महीने आपका लेट कर दिया तो यहाँ पर भी एक महीने इसको आगे बढ़ा दिया, इसकी जो वैलिड टाइम है वो आगे बढ़ा दिया। ठीक है, इसके बाद में अब Enrollment list है वो दस जून को आती है हमेशा ही। इसी जो ये वाला बेंच होता है इस सीजन का, तो इसमें ये क्या होता है, दस जून को आती है, लेकिन इस बार क्या किया है, नाइन जून को, यानी एक दिन पहले ही आ रही है। इंडियन Airforce सारा काम अपना सही तरीके से कर रही है, लेकिन उन्होंने psl देरी से जारी क्यों की इसका पता नहीं है। और इसमें जो इस प्रकार जो है नए नए अपडेट भरे हैं वो भी हमको पता नहीं है क्या चीज़ है, लेकिन पूरी जो जितनी डाटा है, जितना एनालाइज किया है वो सारा का सारा आपके साथ शेयर होने वाला है। दोस्तों सबसे पहले आप कान खोल के अच्छे तरीके से सुनिएगा। जो कैंडिडेट्स इसके अंदर आए हैं psl के अंदर ओनली फिट कैंडिडेट्स हैं, यानी मैं आपको समझा दूंगा अच्छी तरीके से। फिट कैंडिडेट्स हैं मेडिकली, उन्हीं कैंडिडेट्स को आगे बुलाया जाएगा Enrollment list के लिए, ठीक है। और जो अलावा इसमें रेड कलर जोन में, रेड जोन में है या रेड कलर का जो भी इसमें सिंबल लिखा गया है, उन कैंडिडेट्स का कोई रोल नहीं है, यानी unfit, absent, unfit and absent या जो भी जिस तरीके का प्रॉब्लम है, ठीक है। सीएसवी क्या है वो भी मैं आपको अच्छी तरीके से समझा दूंगा। और यहाँ पे जो psl में लिखा गया है कि आप psl के अंदर जिनका नाम है तो वो अभी किसी का सिलेक्शन नहीं हुआ है पूर्णतः रूप से, इस बात को आप यहाँ पे लिखा हुआ है समझ सकते हैं। ये सारे निर्देश आप अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो मुख्य बात है मैं आपको बता देता हूँ, मुख्य बात है जो मैं आपको बता देता हूँ, ओके। तो गाइज यहाँ पे क्या है कि आपकी जैसे आपको वैकेंसी के अकॉर्डिंग आपको लिया जाएगा, सबसे पहले यहाँ पे बात बता देता हूँ, ठीक है। और इस बार जो कट ऑफ वो सेम क्यों रही है, इसका कोई भी रीजन नहीं है, दो ही रीजन हो सकते हैं। एक्स ग्रुप की अट्ठाईस रही है, अट्ठाईस की अट्ठाईस सेम, और वाई ग्रुप की तैंतीस की तैंतीस, ठीक है। तो गाइज यहाँ तो हो सकता है कि वैकेंसी इंक्रीज कर दी जाए या फिर हो सकता है कोई अदर इंडियन Airforce का कारण हो। यदि वैकेंसी इंक्रीज होती है तो नेक्स्ट इनटेक में क्या हो जाएगी, वैकेंसी कम हो जाएगी थोड़ी बहुत। और तो उसके बाद में चार नंबर पॉइंट psl के अंदर दिया गया है, वो आप आराम से पढ़िएगा और अच्छे तरीके से पढ़िएगा। इसमें लिखा गया है कि Enrollment list आएगी, उस उन्हीं कैंडिडेट्स को उसमें लिया जाएगा जो मेरिट पोजीशन के किस तरीके से मेरिट बनेगी Enrollment list के लिए, उसके अंदर नियम दर्शाए गए हैं कि जो कैंडिडेट्स वैकेंसी के अकॉर्डिंग है उन्हीं, मतलब वैकेंसी के अकॉर्डिंग ही कैंडिडेट्स को लिया जाएगा psl में जो फिट है मेडिकली, ओके। सेकंड पॉइंट यह है कि मेडिकल फिटनेस, यानी आप मेडिकल में फिटनेस है, यानी फिट है एकदम, और आपके पास ग्रीन कार्ड है और वहाँ पे एक मेडिकल होगा आपका, और उसमें आगे की प्रोसेस भी आप क्वालिफाइड कर पाओगे तभी, लेकिन इतना हार्ड मेडिकल नहीं होता है, सबसे पहले बता देता हूँ, नॉर्मल होता है। यदि आप यहाँ पे क्वालिफाइड है, यानी आपके पास ग्रीन कार्ड अभी फिलहाल और आप इसमें psl के अंदर फिट हैं, तो आपको आगे Enrollment list के लिए बुलाया जाएगा। psl के सभी कैंडिडेट्स Enrollment list में नहीं जा पाएंगे, ठीक है, ये आप सभी को पता है, वो इंडियन Airforce डिसाइड करेगा, ओके। उसके बाद में दोस्तों लिखा है कि इसमें एज इक्कीस नहीं होनी चाहिए। अब देखो इंडियन Airforce ने अपना जो काम था वो लेट करके भी यहाँ पे सही टाइम पे कर दिया, तो इक्कीस एज वाला किसी के शायद ही प्रॉब्लम अब वो मेरे हिसाब से अब इक्कीस एज वाला प्रॉब्लम शायद किसी भी कैंडिडेट्स के हो, क्योंकि नौ जून को ही जारी करने वाली है। लेकिन यहाँ पे जो मैंने आपको पहले बताया था कि यहाँ पे जो एजुकेशन इंस्ट्रक्टर होता है और म्यूजिशियन ट्रेड होती है, एक एनसीएस कुछ तीन चार पोस्ट होती है, उसके लिए आपको इक्कीस प्लस एज की मतलब छूट मिलती है आपको, ठीक। उसमें एक में तेईस है और एक में ट्वेंटी फाइव है। तो गाइज यहाँ पे ट्वेंटी वन ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए जिस दिन Enrollment list अपडेट होने वाली है, यानी जारी होने वाली है, ठीक है। तो ये आप सब कुछ पढ़ लीजिएगा। उसके बाद में हम बात करते हैं यहाँ पे टेन नंबर पॉइंट में। यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि नौ तारीख नौ जून को आपकी Enrollment लिस्ट है जारी कर दी जाएगी। जिस प्रकार से psl जारी हुआ है उसी तरीके से आपकी Enrollment लिस्ट आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट पे। जैसी आएगी तो हम आपको अपडेट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद में गाइज यहाँ पे आता है कि मेरिट पोजीशन। तो ये मेरिट पोजीशन ऐसा नहीं है कि आपका यहाँ पे एक नंबर है तो आप ऑल इंडिया में एक नंबर पे है, ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर एएससी यानी एयरमैन सिलेक्शन सेंटर का नेम है, ठीक है, यानी कोड लिखा गया आठ नंबर पर कौन सा है, सात पे दो एक तीन जो भी है, टोटल फोर्टीन एएससी है, ओके। वैसे फिफ्टीन है, एक बीच में नहीं है। उसके बाद में रोल नंबर यहाँ पे, तो रोल नंबर यहाँ पे लिखे गए हैं अच्छी तरीके से, ठीक है। यहाँ पे कैंडिडेट्स के नेम लिखे गए हैं, यहाँ पे डीओबी लिखा गया है। आप अच्छी तरीके से सर्च करके अपना नाम चेक कर सकते हैं इसके अंदर रोल नंबर से, कैंडिडेट्स नेम से या डीओबी से, ओके। उसके बाद में आता है मेडिकल वाला पॉइंट, तो यहाँ पे मेडिकल वाले में आपको चेक करना है। और यहाँ पे आता है रीमार्क्स, रीमार्क्स के अंदर होता है सीएसवी, जो कि आपके डॉक्यूमेंट से संबंधित होता है सीएसवी, ओके। आपको मैंने बता दिया है। अब सीएसवी क्या है कि जब आप फेज टू देने जाते हैं इंडियन Airforce का, तो वहाँ पे क्या होता है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट मांगे जाते हैं सभी के सभी। यदि आपके पास कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट है जो आप वहाँ प्रेजेंट नहीं कर पाते हैं उनमें से, तो आपको एक पॉइंट दे दिया जाता है कि आप इसे आगे जब भी इसका प्रोसेस होगा तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट पेश करना होगा, यानी वहाँ पे प्रेजेंट करना होगा, तभी ये पॉइंट आपका क्लियर हो पाएगा। तो गाइज यहाँ पे इस बात का ध्यान रखना है कि जिस भी कैंडिडेट्स को सीएसवी मिला है तो वो कैंडिडेट्स क्वालिफाइड है वैसे, लेकिन वहाँ पे जिस भी, जिस भी सेंटर पर या जहाँ पर भी आपको Airforce के बेसिक ट्रेनिंग पर बुलाया जा सकता है डायरेक्ट, जैसे नलिया या बेलगांव में, तो वहाँ पे आपको जो डॉक्यूमेंट दिया गया है उसके साथ ज्वाइनिंग के साथ साथ वो डॉक्यूमेंट जिसमें पॉइंट है वो डॉक्यूमेंट आपको ओरिजिनल जिस भी कंडीशन में है प्रेजेंट करना पड़ेगा, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, ओके। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों इन psl के अंदर जो फिट कैंडिडेट्स है, यानी ग्रीन जो कॉलम बने हुए हैं मेरी मेडिकल पोजीशन वाले में, उन्हीं कैंडिडेट्स को Enrollment लिस्ट में बुलाया जाएगा। जो रेड कलर वाले हैं उन कैंडिडेट्स को यहाँ से हटा दीजिएगा, उनका कोई भी रोल psl के अंदर नहीं है, ओके। जो यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ, जैसे अब रैंक बताता हूँ, जैसे रैंक किस तरीके से आपको काउंट करना है कि आपनी जो अपनी रैंक है वो psl में कौन सी रैंक है। तो जैसे देखिएगा एक दो तीन है, अब ये बीच वाला इसका कोई रोल नहीं है, तो पाँच नंबर वाले कैंडिडेट्स की पाँच नंबर रैंक नहीं रही है, अब वो चार नंबर पे आ चुका है, तो इसको आप हटा देंगे। इस प्रकार से काउंट करना है, तो सभी कैंडिडेट्स की जहां पर भी रैंक है तो इन सभी रेड कलर वालों को हटा दीजिए, उसके बाद में अपनी रैंक काउंट कर लीजिएगा, ओके। तो ये आपको मैंने समझा दिया है। और अभी मैं सवालों पर हम बात करेंगे पूर्णतः रूप से, और इस बार बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स लिए गए हैं psl में, एक्स एंड वाई ग्रुप हो और आपका कट ऑफ सेम रखा गया है, तो इसके भी पूरी डिस्कशन के साथ पूरा नॉलेज लेने वाले हैं। तो गाइज सबसे पहले क्वेश्चन आता है आप सभी कैंडिडेट्स का कि Enrollment लिस्ट के लिए कट ऑफ कैसे लगेगा और सेफ मार्क्स कितना है, यदि हमारे इतने नंबर है तो क्या हम Enrollment लिस्ट के लिए सेफ है या नहीं है। बहुत सारे कैंडिडेट्स ने ये सवाल किया था कमेंट सेक्शन में, तो यहाँ पे मैंने इस क्वेश्चन को ऐड किया। यहाँ पे मैं सबसे पहले बता देता हूँ दोस्तों, आप जितने भी इंटेक हुए हैं उसमें किसी भी इंटेक के अंदर आपका पी जैसे Enrollment list के लिए जैसे psl का लगता है, ऐसा कोई Cut Off नहीं लगता है। सबसे पहले यहाँ पे डाउट आप क्लियर कर लीजिए। बट यहाँ पे क्या होता है कि psl का जो जैसे एग्जाम्पल के तौर पर बताऊँ, जैसे किसी psl में जैसे अपने मानते हैं जैसे पैंतीस Cut Off लग गया, ठीक है, तो जैसे पैंतीस नंबर वाला कैंडिडेट्स है वो जरूरी नहीं है कि Enrollment list में जाए, वो वैकेंसी पे डिपेंड करता है क्या सीन है, ठीक है। तो इसी तरीके से क्या होता है कि इसमें पॉइंट टू फाइव या पॉइंट फाइव जीरो तक भी नंबर इंक्रीज हो जाते हैं। वैसे कहीं पर लिखा नहीं होता है कि Enrollment list के लिए Cut Off अलग से लगती है, लेकिन ये थोड़ा सा माना जाता है कि आपका ट्वेंटी फाइव या twenty sorry zero point five zero number से ऐसे मतलब ज़्यादा होना चाहिए Cut Off से, तब आप Enrollment list के लिए सेफ हैं, ठीक है। और जैसे Cut Off से बहुत ज़्यादा नंबर अच्छे हैं उनको तो कोई दिक्कत नहीं है पहले से, ठीक है। तो Enrollment list की अलग से कभी कोई Cut Off नहीं लगती है, लेकिन इस बार कुछ नया हो सकता है तो मैं कह नहीं सकता, इंक्रीज ज़्यादा हो सकती है या कम हो सकती है, वो अभी अपडेट नहीं है किसी के पास, ठीक है। उसके बाद में बात करें दोस्तों सेफ मार्क्स, तो यहाँ पे सेफ मार्क्स की बात करूँ तो मेरा जो मानना है, जो भी एक्सपीरियंस, जो सभी अपना अपना सभी का एक्सपीरियंस है, तो गाइस देखो एक्स ग्रुप की तो Cut Off तीन से चार नंबर से भी ज़्यादा बढ़ सकती है, लेकिन जो मोस्टली मानूँ तो यहाँ पे जो आपका Cut Off है यानी अट्ठाईस प्लस तीन, आपके बत्तीस नंबर से यदि प्लस प्लस है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। बट मैं ये कंफर्म नहीं कह रहा हूँ, ये मैं आप अपनी ओर से बता रहा हूँ, क्योंकि हर बार ही Cut Off बढ़ता है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ है, तो इसके पीछे अलग हो सकता है, या तो वैकेंसी इंक्रीज होगी, यदि वैकेंसी इंक्रीज नहीं होती है तो फिर Cut Off निश्चित ही बढ़ने वाला है, ठीक है, ज़्यादा नंबर बढ़ेगा। फिर वाई ग्रुप की बात करूं तो वाई ग्रुप का Cut Off कभी भी ढाई से या तीन, मतलब दो से तीन नंबर के अंतराल में रहता है, तो आपकी यदि नंबर साढ़े तीन से ज़्यादा है तो आप एकदम बिल्कुल सेफ जोन में हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं है। तो यहाँ पे ये आपका पॉइंट क्लियर हो गया होगा, इसके शायद आपके कोई भी सवाल जवाब नहीं रहे होंगे। और इससे आपको पता है कि ये आपकी नौ जून को आने वाली है और नौ जून के अंदर इसके जितने भी इस कैंडिडेट्स इस लिस्ट के अंदर आएंगे उन कैंडिडेट्स को वहाँ पे ट्रेनिंग सेंटर पे या एयरमैन सिलेक्शन सेंटर पे जो भी इंफॉर्मेशन उसके अंदर आएगा वहां पर उसको प्रेजेंट होना होगा। ओके, नेक्स्ट आपका सवाल है कि Cut Off इंक्रीज क्यों नहीं हुआ इस बार। तो गाइज इसका कोई प्रॉपर किसी के पास सवाल मतलब सवाल का जवाब नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपकी वैकेंसी इंक्रीज हो या इंडियन Airforce Enrollment list में Cut Off भी बढ़ा सकती है, इसके पीछे बहुत सारे रीजन है। तो इस सवाल को यहीं पर रहने दीजिएगा, इसमें आप झंझट में मत पड़िएगा, ठीक है। यहाँ पे इसका कोई प्रॉपर किसी के पास आंसर नहीं है, वैसे तुक्का लगाने से कोई डायरेक्टली जैसे सवाल का हल नहीं निकलता है। मैं सबसे पहले आपको यहीं कन्फर्म कर देता हूँ, ठीक है। जैसा इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग आपके पास मैं शेयर कर रहा हूँ, आप ध्यान से इसको सुनने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तो इसमें आप टेंशन मत लीजिए, इसके लिए कुछ होगा वो जो भी होगा आगे अपडेट आपको कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका सवाल है कि joining time medical and documents. तो गाइस सबसे पहले अपडेट करना चाहूंगा कि joining time medical बिल्कुल नॉर्मल होता है। और उसके बाद में बात करें कुछ एयरमैन सिलेक्शन सेंटर है, जैसे आपकी रिपोर्टिंग जो एयरमैन सिलेक्शन सेंटर पे चलती है चार यानी तीन से चार या पाँच से छः दिन तक चलती है, लगभग एक सप्ताह चलती है। तो उसके अंदर जैसे एक ही दिन के एक दिन में सभी कैंडिडेट्स को वहाँ पे नहीं बुलाया जाता है, ठीक है। जैसे दो सौ का बेंच है या ढाई सौ का बेंच है मोस्टली इतना ही होता है, दो सौ, ढाई सौ या तीन सौ तक मैक्सिमम। ओके, तो जैसे डे बाय डे बुलाते रहते हैं तो उसमें क्या होता है कि आपका अलग जो ऑफिसर होते हैं उस पर डिपेंड करता है मेडिकल चेक करने वाले पे। सबसे पहले बता देता हूँ, वैसे नब्बे परसेंट आपका मेडिकल ईजी होता है, ठीक है। और इस बार बात करें तो आपका कोरोना टेस्ट होगा हंड्रेड परसेंट, जो कि हमने आपको अपडेट किया था नलिया और बेलगांव सेंटर से जो अपडेट हमको मिली थी। ओके, उसके अकॉर्डिंग उन्होंने कहा कि क्वारंटाइन किया जा सकता है दस से पंद्रह दिन आपको, जहाँ पर भी जो सेंटर है वहाँ पे, जैसे बेलगांव में है तो बेलगांव में हॉस्पिटल है इंडियन Airforce का, तो वहाँ पे आपको वैसे क्वारंटाइन कर दिया जाएगा। यानी क्योंकि एक बच्चे के यदि कोविड नाइन्टीन का केस कोई भी थोड़ा बहुत लक्षण होता है तो वो आगे फैल जाएगा, क्योंकि हज़ारों की संख्या में वहाँ पे कैंडिडेट्स है अपना प्रिपरेशन करने वाले हैं, यानी ट्रेनिंग करने वाले हैं, ठीक है। और गाइज इसी प्रकार से आपका नलिया में। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट की बात करें तो आपके जितने भी डॉक्यूमेंट हैं, यानी आपके खुद के जितने भी डॉक्यूमेंट है उसके अंदर आपका खुद का नेम सही में मतलब सही होना चाहिए, सभी के अंदर समान नेम होना चाहिए। ऐसे नहीं है किसी में अशोक है जैसे एग्जाम्पल के तौर में, और किसी में अशोक कुमार और किसी में अशोक कुमार आगे कुछ और भी है, तो इस तरीके का बिल्कुल नहीं चलेगा दोस्तों, ठीक है। ये आपको ध्यान देना है। उसके बाद में आपका फादर नेम, मदर नेम आपके डॉक्यूमेंट का सही होना चाहिए, आपके फादर या मदर का जो भी है कोई दिक्कत नहीं, उसमें थोड़ा बहुत अलग होगा तो भी चल जाएगा। ओके, और उसके बाद में आपका मेन पॉइंट आता है डीओबी, वो सभी में सेम होनी चाहिए। ये आपको यदि अभी करेक्शन है तो आप अभी सही करवा लें, यदि आपको पता है आपके अच्छे नंबर हैं तो ठीक है। सेम कट ऑफ वाले हैं थोड़ा सा उनको कन्फ्यूजन रहेगा, बट अपना डॉक्यूमेंट सही होना ही चाहिए, ठीक है। तो आप टेंथ में जो मार्कशीट में नाम है वही करवाएं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है, क्योंकि वो चेंज करवाना मार्कशीट में लंबा प्रोसेस होता है, अदर डॉक्यूमेंट्स में करवाने में महीने दो महीने में हो जाता है। नेक्स्ट सवाल है पीएसएल में कितने रैंक तक हम सेफ हैं। ये बहुत बार सवाल पूछा गया है सबसे ज़्यादा कैंडिडेट्स का। तो गाइस सबसे पहले कान खोल के इस बात को सुनना कि इसके अंदर जो भी कैंडिडेट्स है, मेरा ओपिनियन अलग हो सकता है और किसी का अलग हो सकता है। तो इसके अंदर जो कैंडिडेट्स हैं बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। मुझे भी इस बात का आ, मतलब मैं कह सकता हूँ, मैं इस स्थिति में होता तो हर किसी कैंडिडेट्स को डर लगना स्वाभाविक बात है, क्योंकि इंडियन Airforce ने ऐसा कर दिया, कट ऑफ वहीं रख दिया, कन्फ्यूजन तो होना लाजवाब है कि कितना क्या कहाँ तक हम सेफ हैं। तो गाइज इसके अंदर कोई भी कैंडिडेट्स कुछ भी कहता होगा, लेकिन रियलिटी इस चीज़ के अंदर क्या है वो आप सुनिएगा कि अभी पीएसएल में आपकी जो रैंक है वो डिपेंड नहीं करती है कि आपकी Enrollment list में कौन सी रैंक होगी, और वैकेंसी के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपकी कहाँ तक आप कितने कैंडिडेट्स Enrollment list के अंदर लिए जाएंगे। तो गाइज मेरा यही कहना है आप सभी को, आप इस झंझट में बिल्कुल भी मत पड़िएगा कि मतलब क्या सीन होने वाला क्या नहीं होने वाला है, इस बात में आप अच्छे तरीके से रहिएगा। जब तक Enrollment list नहीं आती है तब तक कोई इसके बारे में चर्चा ना करें और इसके बारे में किसी के पास अच्छा जवाब नहीं मिल सकता। मैं हंड्रेड परसेंट प्रूफ के साथ आपको कह सकता हूँ, क्योंकि राइट आंसर इसका किसी के पास नहीं है कि इतनी वैकेंसी हो सकती है या फिर इतनी मतलब इतने रैंक तक आप सेफ हो सकते हैं। रैंक के बारे में बिल्कुल भी बताया नहीं जा सकता। वैसे एक कंपेरिजन किया जा सकता है कि लास्ट ईयर में इतने कैंडिडेट्स थे, बट अब की बार इंडियन Airforce ने बहुत बड़ा चेंज किया है, तो इसके अंदर कुछ भी मैं नहीं कह सकता और आप इस सवाल में बिल्कुल भी ना पड़ें, ठीक है। जब तक एंजॉय कीजिए, जब तक Enrollment list नहीं आती, यानी आपके पास नाइन डेज हैं, वैसे एट डे है, उसके बाद में बात आती है दोस्तों सीएसवी। मैंने सीएसवी के बारे में आपको क्लियर कर दिया है, जो आपका फेज टू के दौरान कोई डॉक्यूमेंट ओरिजिनल नहीं लेके गए थे उसका आपको पॉइंट मिला है, तो वो आप ज्वाइनिंग टाइम जाएंगे तो वहाँ पे वो प्रेजेंट करना होगा, ठीक है। उसके बाद में एबीएस का मीन होता है एब्सेंट, और यूएफएबीएस जो आपकी इस बार लिखा गया है एब्सेंट एंड, जैसे अब इसमें लिखा गया है अनफिट इन एब्सेंटिया, यानी जो कैंडिडेट्स को मेडिकल पॉइंट मिला और वो कैंडिडेट्स अनफिट था पहले, ठीक है, उसका क्या हुआ, वो मेडिकल देने नहीं गया तो रीमेडिकल मिला उसको, ठीक है। तो रीमेडिकल नहीं देने गया तो क्या हुआ, वो हो गया एब्सेंट, और फिर क्या हो गया, साथ में अनफिट भी हो गया और साथ में एब्सेंट हो गया, तो दोनों का मिलकर ये हो गया U F A B S। तो दोस्तों ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। उसके बाद में बात करूं दोस्तों आपकी joining letter की, तो joining letter दोस्तों मैंने आपको तीन चार केस इसके बताए थे, अभी तक किसी के पास आंसर नहीं है इसका, जैसे Enrollment list आएगी तभी पता चलेगा। और हमेशा क्या होता था कि आपका एक महीने जैसे पहले psl आता था तो भी psl आने के बाद में आपके joining letter 10 से 15 दिन के बाद में आने स्टार्ट हो जाते थे दिल्ली, और उसके बाद में आपके Enrollment list जैसे 10 जून को आती थी तो उससे पहले पहले लगभग सभी के आ जाते थे, ठीक है। और यदि joining letter नहीं आता है किसी कैंडिडेट्स का, और इस बार शायद ऐसा ही होने वाला है कि joining letter की जगह आपका जो Enrollment list में जिसका नाम आएगा उस पेज का प्रिंट निकालो और आपको डायरेक्ट जहां पर भी रिपोर्ट करना है जिस डेट को वो उसमें दिया होता है सब कुछ Enrollment list के अंदर, तो वहां पे आपको प्रेजेंट करना होता है। यही प्रोसेस यदि joining letter नहीं आता है तब होता है, ठीक है। तो इस बार हो सकता है कि ई joining letter यानी जो आपका नेवी भेजती है उसी तरीके से ईमेल पर भी joining letter आ सकता है या अदर कोई भी वे हो सकता है। इसके बारे में मैं ओपिनियन ज़्यादा नहीं दे सकता, जो मेरे पास इसका जवाब था वो मैंने आपको दे दिया। उसके बाद में बात करें total vacancy, total vacancy fix नहीं होती है कोई भी गाइज, लेकिन वैकेंसी बहुत ज़्यादा अभी खाली पड़ी है Indian airforce, Indian navy, Indian army सभी डिफेंस के अंदर, ओके। उसके बाद में बात करें ना तो टोटल वैसे पैंतीस सौ प्लस पोस्ट आती है एक्स एंड वाई ग्रुप की एक बेंच की, और दोनों बेंच की मिला के बात करें ना तो सात हज़ार प्लस प्लस वैकेंसी होती है एक्स एंड वाई ग्रुप की, और टोटली बात करें तो दस से ग्यारह हज़ार वैकेंसी होती है आपकी रैली और सबको मिला के, ठीक है, एक साल के अंदर। तो ये सेशन था दोस्तों, इसमें सारी की सारी जो भी प्रोसेस है वो क्लियर हो गई होगी। इसके बाद में एक सवाल और है कि ज्वाइनिंग कब तक होगी, तो ज्वाइनिंग कब तक होगी दोस्तों, मैंने आपको जहाँ से हमारे पास जो मैंने अपडेट दिया था आपको Airforce नलिया सेंटर का और बेलगांव का, वहाँ से जो इन्फॉर्मेशन मिली थी कि नेक्स्ट बेंच की वहाँ पर तैयारियाँ स्टार्ट कर दी गई है, और इसके बाद में उनको जो इनटेक जीरो वन वाले स्टूडेंट है उनको क्या है कि हॉलीडे नहीं मिलेगा, जो फोर्टीन डेज का लीव होता है वो उनका कैंसिल कर दिया कोविड नाइन्टीन की वजह से, उनको आगे अगस्त या सितंबर में मिल सकता है उन्होंने बोला था। उसके बाद में बात करें दोस्तों तो आपकी ज्वाइनिंग कब तक हो सकती है, उन्होंने बताया था कि जुलाई और आपकी अगस्त में, ठीक है, अगस्त फर्स्ट वीक तक भी जा सकती है, जुलाई मिड या जुलाई लास्ट तक भी हो सकती है।
ज्वाइनिंग के ज़्यादा चांस वही है जो आपकी सेम डेट पे होता है, यानी जून लास्ट से जुलाई फर्स्ट।
नौ जून को Enrolment जारी करने के बाद में पता चलेगा क्या सीन होने वाला है। ओके, तो गाइज आपको वहाँ पे अदर अदर सीएसवी वगैरह में कॉल करने से कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, वो वहीं पर उनके पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन बिल्कुल नहीं होता है, मैं इस बात की गारंटी दे सकता हूँ आपको। और जैसे जो भी होता है वो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा जैसे ही, ठीक है। और इसके अंदर joining letter की जो मैंने बता दी है, ज्वाइनिंग अपडेट गाइज यही है कि आपका मेडिकल के लिए आप फिट रहिएगा, घर पे सुरक्षित रहिएगा अच्छे तरीके से। और इसके बाद में बात करता हूँ दोस्तों इस psl का फुल रिव्यू, जो psl थी उसका फुल रिव्यू करने वाला हूँ, क्या सीन है, लास्ट का क्या था, इस बार क्या है और कितने फिट है, किन कैंडिडेट्स का रोल है, वो पूरा आप एक बार जरूर वॉच कीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे हम बात करने वाले हैं इनटेक जीरो वन दो हज़ार बीस है, यानी ये लास्ट वाला इनटेक है जो हमारे दोस्त मित्र भाई हैं वो यहाँ पे क्या कर रहे हैं, Airforce की बेसिक ट्रेनिंग कर रहे हैं नलिया सेंटर में और आपके बेलगांव ट्रेनिंग सेंटर पे। ओके, और ये है इनटेक जीरो दो दो हज़ार बीस जिसकी psl आज आ चुकी है इकतीस मई को। ओके, तो यहाँ पे psl टी का मतलब है यानी psl के अंदर टोटल कितने कैंडिडेट्स थे, ये आपका ग्रुप है, जीपीओ लिख लीजिएगा यहाँ पे, एक्स और वाई ग्रुप्स, ठीक है। एक बार डाटा आप एक बार अच्छी तरीके से समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पे टोटल psl के अंदर लास्ट ईयर कितने लिए गए थे, लास्ट बेंच के अंदर तीन हज़ार नौ सौ कैंडिडेट्स, उसके अंदर Enrollment list के अंदर टोटल लिए गए थे चौबीस सौ चौबीस कैंडिडेट्स। अब इसके अंदर अनफिट वगैरह सब शामिल है, टोटल तीन हज़ार नौ सौ। ओके, तो इसके अंदर फिट कैंडिडेट्स कितने थे वो आप काउंट करके निकाल लेना, पूरा वीडियो मैंने दे दिया, आई बटन में मिल जाएगा। इसके बाद में यहाँ पे चौबीस सौ चौबीस कैंडिडेट्स लिए गए, उसके अंदर इक्कीस सौ सत्तर कैंडिडेट्स थे मैन कैंडिडेट्स, यानी मैन उनका कोई दिक्कत नहीं होता है, वो डायरेक्टली वहाँ पे कर सकते हैं। और उसके बाद में दो सौ चौपन स्टैंड बाई थी, उसके अंदर लगभग एक सौ सत्तर के प्लस आसपास कैंडिडेट्स की, अ, स्टैंड बाई क्लियर हो गई थी। ओके, उसके बाद में दोस्तों बात करते हैं वाई ग्रुप की, तो वाई ग्रुप में दो हज़ार तेरह टोटल कैंडिडेट्स लिए गए थे psl के अंदर और एक हज़ार छियासठ कैंडिडेट्स लिए थे Enrollment list के अंदर, और मेन कैंडिडेट्स थे नौ सौ पैंसठ और एक सौ एक थे स्टैंड बाई में। अ, इसके अंदर स्टैंड बाई के अंदर क्लियर हुए थे मात्र बीस से पच्चीस कैंडिडेट्स। आप देख सकते हैं बहुत ही कम, अ, जो इस बार लास्ट बेंच के अंदर सबसे कम स्टैंड बाई वाई ग्रुप की क्लियर हुई थी, वरना फिफ्टी का रेशियो हमेशा ही रहता है, ठीक है। वरना दोस्तों क्या होता है कि आपका 50 रेशियो हमेशा ही रहता है। और इस बार दोस्तों psl के अंदर इनटेक जीरो दो दो हज़ार बीस के अंदर चार हज़ार तीन सौ बयासी टोटल कैंडिडेट्स लिए गए हैं एक्स ग्रुप में, यानी तीन हज़ार नौ सौ से चार हज़ार तीन सौ बयासी, यानी चार सौ बयासी कैंडिडेट्स ज़्यादा लिए गए हैं एक्स ग्रुप में। ओके, और यहाँ पे बात करें वाई ग्रुप में, तो वाई ग्रुप में दो हज़ार तेरह से दो हज़ार सात सौ अड़तालीस यानी छह सौ पैंतीस के आसपास कैंडिडेट्स हैं वो, यानी छह सौ प्लस प्लस कैंडिडेट्स इस बार ज़्यादा लिए गए हैं लास्ट ईयर से। उसके बाद में और बात करते हैं दोस्तों, थोड़ा फुल इन जो इसका एनालिसिस है वो मैं करने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे है आपका ग्रुप psl और अब जो इसमें पूरा डाटा मैंने निकाल लिया है, ये डाटा थोड़ा बहुत इसमें गलती हो सकती है, लास्ट वाले में कुछ भी गलती नहीं है, यहाँ पे थोड़ा बहुत मिस्टेक हो सकता है, तो मानवीय भूल हो जाती है। मेरे पास मैंने तीन से चार दोस्तों को इसके बारे में काउंट करने को बोला था, और यदि कोई भी कैंडिडेट इसको काउंट किया है तो मेरे WhatsApp number eight two three nine one seven zero three five six पे भेज सकता है एक्स एंड वाई ग्रुप की टोटल कि अनफिट कितने हैं, एबसेंट कितने हैं, अनफिट एंड एबसेंट या कितने हैं, सी एस वी कितने के हैं, तो वो काउंट करके अच्छी तरीके से भेज सकता है मुझे। ओके, तो दोस्तों इसके अंदर चार हज़ार तीन सौ बयासी टोटल कैंडिडेट्स है एक्स ग्रुप के अंदर। उसके बाद में बात करूं तो इसके अंदर जो रेड जोन वाले हैं, ठीक है, सीएसवी इसके अंदर हमने काउंट नहीं किया है, सीएसवी फिट के अंदर काउंट किया है। यहाँ पे अनफिट एब्सेंट और अनफिट इन एब्सेंट या इन सभी कैंडिडेट्स को हमने काउंट किया है, उनका कोई रोल नहीं है पीएसएल के अंदर। तो हमारे पास टोटल तीन हज़ार चालीस कैंडिडेट्स हैं जो कि एक्स ग्रुप के लिए फिट है और इन्हीं कैंडिडेट्स में से क्या जाएंगे, पीएसएल से Enrollment के लिए जाएंगे। अब ये कंफर्म नहीं है कितने बच्चों का मेन में आएगा और कितने का स्टैंड बाई में आएगा और किन का joining letter कब तक आएगा, ठीक है। उसके बाद में वाई ग्रुप की, वाई ग्रुप में दो हज़ार सात सौ अड़तालीस कैंडिडेट, दो हज़ार सात सौ अड़तालीस टोटल कैंडिडेट्स थे, उसके अंदर पाँच सौ तेरह प्लस दो सौ तिरालीस कैंडिडेट्स जिनका कोई रोल नहीं है पीएसएल के अंदर और ये बाहर हो जाते हैं, तो यहाँ पे उन्नीस सौ बानवे कैंडिडेट्स बचते हैं, इन्हीं में से क्या जाएंगे, Enrollment list के अंदर जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद में इस बार टोटल बात करें तो पाँच हज़ार बत्तीस होते हैं, पाँच हज़ार बत्तीस टोटल कैंडिडेट्स होते हैं जो कि पीएसएल के अंदर है फिलहाल, ठीक है। कितने होते हैं, पाँच हज़ार बत्तीस कैंडिडेट्स है। इसके बाद फिलहाल वैसे मोस्टली जाते कितने हैं Enrollment list के अंदर, पैंतीस सौ प्लस प्लस कैंडिडेट्स जाते हैं। तो यहाँ पे अभी फिलहाल कितने ज़्यादा कैंडिडेट्स है पीएसएल के अंदर, फिट कैंडिडेट्स पंद्रह सौ के आसपास है। यदि वैकेंसी इंक्रीज होती है तभी इसमें से जा पाएंगे। मोस्टली बात करें दोस्तों तो वैकेंसी इंक्रीज होती है तो यहाँ से लगभग साढ़े चार, चार से साढ़े चार हज़ार तक भी कैंडिडेट्स जा सकते हैं। वो Enrollment list आने के बाद में ही पता चलेगा। और सब कुछ मैंने डाटा इन्फॉर्मेशन आपके साथ SHARE कर दिया है। और किसी भी प्रकार की और भी सहायता चाहिए या कोई भी डाउट हो इनसे संबंधित, शायद अच्छी तरीके से मेरे हिसाब से कोई इसके बारे में समझा पाएगा दोस्तों। और आपका joining time medical कैसा होता है और आपका बेसिक ट्रेनिंग कैसे होती है, क्या वहाँ का रूल रहता है सुबह से, यानी रूटीन क्या रहता है, उस दोनों के बेलगांव नलिया ट्रेनिंग सेंटर का और आपका बेलगांव एंड नलिया ट्रेनिंग सेंटर दोनों का मैंने आई बटन में वीडियो का लिंक दिया है, वो वॉच कर सकते हैं। joining time medical और डॉक्यूमेंट क्या क्या लगते हैं सभी का लिंक मैंने दे दिया है, तो वो उस पर आप क्लिक करके चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों जो आपको मैंने बता दिया है, वैसे वैकेंसी आपकी बढ़ने ही वाली है, जितना इन्फॉर्मेशन मेरे पास है सर से जो इन्फॉर्मेशन मिला है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। वैसे फिक्स नहीं है कि कितनी वैकेंसी बढ़ेगी, लेकिन लास्ट ईयर से ज़्यादा ही वैकेंसी होगी, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ तक भी प्लस हो सकती है, ठीक है। वो आपका Enrollment list आएगा तब आपको पता चल जाएगा, लेकिन वैकेंसी बढ़ेगी इस बार। और गाइज यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड SHARE कर दीजिएगा, और यदि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर से SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि अपडेट आपको सही समय पर मिलता रहे। अभी भी किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप बेझिझक होकर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों। ओके, मिलता हूं एक और नए अपडेट के साथ, तब तक टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। सभी कैंडिडेट्स को best of luck, take care. सभी कैंडिडेट्स अच्छी तरीके से घर पे रहिए, सुरक्षित रहिएगा। मिलते हैं एक और नए अपडेट के साथ। जय हिंद।